Hey guys, welcome back to Vikram tutorial group D. आज हम लोग लेके आए हैं ग्रुप डी। याद रखिए ग्रुप डी एंड रेलवे के अंदर आज हम लोग पढ़ेंगे न्यूमेरिकल्स का क्वेश्चन, और ये सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं और लगातार हम सारे न्यूमेरिकल्स को आप लोग के लिए ख़त्म कर देंगे, तो वीडियो को देखते रहिएगा और जो भी सजेशन हो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। तो चलिए पहला फार्मूला देखते हैं, v equal to U plus A T. दूसरा है S equal to U T plus half A T square. Third formula है v square equal to U square plus two A S, और लास्ट फार्मूला है S N equal to U plus A by two और टू एन माइनस वन। ये फार्मूला आप अगर याद रखेंगे तो इस पर जितना न्यूमेरिकल्स होगा सारा आप बना पाएंगे। उसके लिए हम आपको डिटेल से बताएंगे। तो ए भी पहले बता देते हैं, भी है अंतिम वेग, यू है प्रारंभिक वेग, ए है त्वरण और टी है समय, ठीक है। और बाकी सी चीज़ तो आप जान ही रहे हैं। अब है हम क्वेश्चन के थ्रू आपको समझाते हैं, किसी वस्तु का नियत त्वरण 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, तब प्रारंभिक वेग 100 मीटर पर सेकेंड है, कितने समय बाद इसका वेग दुगुना हो जाएगा। एक चीज़ बता दें कि अगर आपको कहीं टफ लगे, आपको समझ में नहीं आए, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि कहाँ पे आप समझ नहीं पाए, क्योंकि हम numerical को बेहतरीन ढंग से आप लोगों को बताना चाहते हैं। अगर थोड़ा सा भी अगर डाउट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हम लोग वाला क्वेश्चन का डील करते हैं। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए, जैसा कि हम केमिस्ट्री के क्लास में भी बताते हैं कि सबसे पहले आपको न्यूमेरिकल्स में वो टर्म पता होना चाहिए जो यहाँ पे डाटा में दिया रहता है उसको, जैसे 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी यूनिट से हम पता लगा सकते हैं कि क्या दिया हुआ है। तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है आपका ए, यानी त्वरण, तो A equal to ten metre per second square हो गया। प्रारंभिक वेग दे दिया, यानी u equal to hundred metre per second है। कितने समय बाद यानी टी पूछा है, और इसका वेग दुगुना हो जाएगा, यानी v equal to two hundred, यानी एक सौ था और दो सौ हो जाएगा, यानी दुगुना। आप इसी में पुट कर दीजिएगा तो आपका टी निकल जाएगा दस सेकंड, आप खुद निकाल के देखिए। उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं और उसको भी समझाते हैं। तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन हम देख पा रहे हैं, एक वायुयान धावन पथ से 100 मीटर पर सेकंड के वेग से उड़ान भरता है। यदि वायुयान अपने विश्राम स्थल से 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण से बढ़ता तो अपेक्षित वेग प्राप्त करने के लिए धावन पथ की लंबाई कितनी होनी चाहिए। तो एक चीज़ मैं बता दूं कि जहां भी विश्राम अवस्था होगा तो वहां पे u equal to zero होगा। ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि विश्रामावस्था से स्टार्ट होगा, जहां भी होगा वहां पे हमेशा u equal to zero होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम अब डाटा लिखते हैं, तो हमारा दिया हुआ है v का मान कितना दिया हुआ है आपका 100 मीटर पर सेकेंड, u तो आपका जीरो हो गया, फिर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आपका a हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ t नहीं दिया हुआ, तो हमारा फॉर्मूला जो लगेगा v square equal to U square plus two A S, इसलिए लगेगा क्योंकि यहाँ पे आपका t नहीं दिया, otherwise v equal to U plus A T लगाते, ठीक है। तो जैसा आपको डाटा दिया है फॉर्मूला भी हम उसी अकॉर्डिंग लगाएंगे, ये नहीं कि कोई डाटा कुछ दिया है और आप फॉर्मूला अलग लगा रहे हैं तो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे डाटा में पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। यानी लंबाई देखिए, धावन पथ की लंबाई का मतलब एस, एस मतलब होता है वैसे दूरी, और दूरी मतलब लंबाई हो सकता है, ऊंचाई हो सकता है। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा। तो ये नहीं कि धावन पथ की लंबाई पूछ दिया तो लंबाई एल निकालना, तो एल का मतलब यहाँ पे एस समझिएगा, ठीक है। तो आपको जैसे ही पुट कर देंगे वैल्यू उसके V square, V square equal to U square plus two S में, तो आपका आंसर आ जाएगा 500 मीटर, ठीक है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्थिर अवस्था से शुरू होने के बाद एक नाव एक सीधी रेखा में नियत दर से तीन मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से आठ सेकंड तक गति करती है। इस समय के दौरान नाव द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। तो जैस, जैसे ही यहाँ पे बोल दिया स्थिर अवस्था, तो समझ आए यू का मान जीरो हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और जैसे ही आपको एक दिया हुआ तीन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो ये ए हो जाएगा। डाटा खुद लिखिए, और वहाँ मुझे अगर डाटा लिखने में आपको दिक्कत होती है तो मैं एक ही बात बोलूँगा कि कमेंट करके मुझे बताइएगा, ताकि हम डाटा को भी बेहतरीन ढंग से आपको लिख करके एक क्वेश्चन के थ्रू हम एक बना करके आपको बताएंगे, ठीक है। अब आठ सेकेंड है यानी टी दिया हुआ है, तो आपका दो फॉर्मूला लग सकता है, V equal to U plus A T या आपका S equal to U T plus half A T square. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको निकालना है तय नाव द्वारा तय की गई कुल दूरी, तो दूरी निकालना है। तो यहाँ पे आपका टी भी दिया हुआ है, तो टी जब दिया हो रहे तो S equal to U T plus half A T square formula लगा देंगे, और ये डाटा में हम यहाँ पे पुट कर देंगे, यानी बैठा देंगे कि कैसे कैसे दिया हुआ। तो आपको डाटा में हम बताए कि क्या क्या दिया हुआ, खुद लिखिए और वहाँ बैठाइए और इसका आंसर आ जाएगा छियानवे मीटर, ठीक है। अब देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक ट्रॉली विश्रामावस्था से दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से गतिमान होती है तो चार सेकंड के बाद इसका वेग क्या होगा। तो निश्चित रूप से देखिए पहले डाटा लिखेंगे, A equal to two metre per second square, और यहाँ पे देख सकते हैं विश्रामावस्था, विरामावस्था या विश्रामावस्था से जहाँ भी बोले तो यू का मान हमेशा जीरो होगा, तो यहाँ पे यू जीरो हो जाएगा। आपको निकालना है वेग कितना हो जाएगा, यानी वी कितना हो जाएगा, और टाइम भी दिया हुआ फोर सेकेंड, तो हमारा फॉर्मूला लगेगा v equal to U plus A T, क्योंकि यहाँ पे भी हम लोग देख सकते हैं कि t दिया हुआ है, तो हमारा फॉर्मूला लगेगा v equal to U plus A T. तो हमारा पुट कर दीजिएगा वैल्यू, तो आपका आंसर आ जाएगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे S equal to U T plus half A T square क्यों नहीं लगाए। देखिए इसमें हम नहीं लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे उसमें भी ही नहीं है आपका, ठीक है। तो जैसा रहेगा क्वेश्चन वैसा ही आपको फॉर्मूला लगाना होगा, जो फॉर्मूला ऊपर में हम शुरू में आपको बता दिए, सबसे पहले फॉर्मूला लिखिए, उसके बाद पुट कीजिए और बता बताइए कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, खुद सोचिए और उसके बाद अगर नहीं समझ में आया तो आप मुझे बताइए, ठीक है।